कौन थे ज्यानी दित्थ सिंग्? सिख पंथ में उनका क्या यूगदान है? सिंग सबा लहर के प्रमुक प्रचारक, महानलेखक, भाशनकार और पत्रकार ज्यानी दित्थ सिंग् जी का जन्म फतेगर साहिब जिले के गाउन नंदपुर कलोड में सरदार दीवान सिंग के घर माता रामकौर की कोवग से 21 अपरेल 1853 को हुआ सिख कौम के महान विद्ध्वान ज्यानी दित्थ सिंग् जी ने अपने 51 साल के जीवनकाल में 70 कितावें लिखकर कौम को अरपित की 1873 इसवी में जब ईसाई मिशनरियों ने पंजाब में ईसाई धर्म का प्रचार करना आरम किया तो सिखों की नई पीड़ी सिखी से दूर होने लगी उस समय दित्थ सिंग्जी ने प्रफेसर गुरुमुख सिंग के साथ मिलकर सिखी का प्रचार किया तथा नौजवानों को सिखी सिध्धान्तों के साथ जोडने के लिए अने को यतन किये ज्यानी दित्थ सिंग्जी ने अपने ज्यान से स्वामी दयानंद जैसे विद्धवान को धार्मिक बहसों में चार बार हराया था दित्त सिंग्जी ने अपने सापताहिक खालसा अखबार लाहोर के माध्यम से अपने लेग चापकर वहम ब्रह्म, कर्मकांड, पाखंड और अंध विश्वास का विरोध किया और लोगों को शिरी गुरू ग्रण साहिब जी पर भरूसा बनाये रखने के लिए प्रेरित किया पचास साल की उम्र में एक संस्था की तरहा सिख फंत के सुधार और विकास के लिए काम करने वाले ज्यानी दित्त सिंग्जी ने 6 सितंबर 1901 इसवी में तुरिया को अलविदा के दिया दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इसको अपने बाकी गुरूस में भी शेर करें अपने फेसबूक पर भी शेर करें और दिलिशी गुरुदरा मेंज़मेंट कमेटी का गुरुदवारा बंगला साब का गुरुदवारा सीजगए साब का वीडियो आप और देख पाएंगे बहुत बहुत आपकर देने बाद कौन थे ज्यानि दित्त से